Commerce lecturers, I am Neha. आज करेंगे हम class twelve Indian economic development and आज का हमारा टॉपिक है measures of new economic policy. इसमें सबसे पहले हम मेजर करने वाले हैं stabilization measures. एंड गाइस ये नोट्स चाहिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो क्या होते हैं stabilization measures? These are short run measures introduced by government to revamp Indian economy. सबसे पहली बात है, इन्हें कौन लेके आया था? गवर्नमेंट लेके आई थी, ठीक है। ये है शॉर्ट रन मेजर्स, यानी छोटे समय की कोई पॉलिसी या कुछ देखना है तो उसके रिगार्डिंग है। किस लिए लेके आई थी? टू रीवैम्प indian economy, यानी हमारे देश की इकॉनमी को फिर से बढ़ाने के लिए, फिर से उठाने के लिए गवर्नमेंट ने लेके आई थी। They were undertaken to control, किन किन चीज़ों के लिए लेके आई थी ये? राइज इन प्राइजेस, ठीक है। प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे, इन्फ्लेशन आ रहा था, उस चीज़ को रोकने के लिए लेकर आई थी। एडवर्स बैलेंस ऑफ पेमेंट, यानी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो रहे थे, इंपोर्ट बहुत कम हो रहे थे, तो उस चीज़ के लिए लेकर आई थी। Fall in foreign exchange reserve, हमारे देश में फॉरेन रिजर्व जो है वो बहुत कम होता जा रहा था, गिरता जा रहा था, इसलिए लेकर आई थी। नेक्स्ट आपका मेजर है structural adjustments. क्या चीज़ है ये? These are long run policies, ये है लॉन्ग रन के लिए, जो पहले पढ़ी थी वो थी शॉर्ट रन के लिए। Aimed at improving the efficiency of economy, हमारे देश की एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए, हमारी इकॉनमी की एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए लेके आई थी। और किस लिए लेके आई थी? इंक्रीजिंग इट्स इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिवनेस, हमारा देश जो है इंटरनेशनल लेवल पे भी आगे कंपटीशन करे। किस चीज़ के रिगार्डिंग? इकॉनमी की बात हो रही है यहाँ, कोई खेल नहीं खेल रहे हैं, ठीक है, कि कोई स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो रही है कंपटीशन, या इकॉनमी से बात हो रही है कि इकॉनमी हमारी, अ, बाकी देशों के मुकाबले आगे बढ़े, है ना, हमारे प्रोडक्ट्स जो हैं बाहर के सब देशों तक बिके, ऐसे करके। By removing the rigidity in various segments of Indian economy, हमारी जो indian economy है वो उसमें बहुत रिजिडिटी थी, यानी रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत रिजिड थे, सख्त थे, स्ट्रिक्ट थे, जिनको चेंज नहीं किया जा सकता था, तो वो चीज़ हटाने के लिए लेके आई। तो कौन कौन सी चीज़ें लेके आई इसके अंदर? तीन चीज़ें, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। लिबरलाइजेशन में क्या था? लाइसेंस वगैरह हटा दिया था किसी को बिजनेस स्टार्ट करना है तो। प्राइवेटाइजेशन यानी प्राइवेट सेक्टर का ज़्यादा रोल कर दिया था। ग्लोबलाइजेशन मतलब अब हम बाकी दूसरे देशों के साथ भी बिजनेस कर सकते थे। तो ये तीन चीज़ें इसके अंदर लेके आई थी।